कई बारी महिलाओं को लगता है कि न जाने वो प्रेग्नेंट कब होंगी और एक बार प्रेग्नेंट हो जाती हैं तो उनके मन में कहीं न कहीं कभी न कभी ख्याल ज़रूर आता है कि baby boy कंसीव किया है या बेबी गर्ल कंसीव की है। आज मैं कुछ घरेलू तरीके बताऊंगी और वो भी इतने आसान तरीके, आपके घर में ही सब चीज़ें मौजूद हैं, उनकी हेल्प से आपको सुबह का पहला यूरिन लेना है और ख़ुद से आप टेस्ट कर सकती हैं कि आपके गर्भ में baby boy है या बेबी गर्ल है। सबसे पहला तरीका है विनेगर की मदद से। विनेगर में पेशाब यानी कि यूरिन मिलाकर यह टेस्ट किया जाता है। विनेगर में पेशाब मिलाने के बाद अगर रंग में बदलाव नज़र आता है तो आपने baby boy कंसीव किया है, नहीं तो आपने बेबी गर्ल कंसीव की है। कांच का ग्लास से आप पता कर सकती हैं baby boy है या बेबी गर्ल। कैसे, आइए जानते हैं। किसी कांच के बर्तन में, कोई भी घर पे बर्तन हो, जो एक्स्ट्रा बर्तन हो उसको दोबारा यूज नहीं करना है, उसमें थोड़ा सा आपको यूरिन डालना है। सुबह का यूरिन लेना है, सबसे पहला यूरिन लेना है। इस पर अगर आपको थोड़ी देर बाद, जब कांच के ग्लास में अपना यूरिन डाल के आप रख देंगे, थोड़ी देर के बाद इस पर अगर आपको सफ़ेद परत दिखाई देगी तो आपने 100% baby boy कंसीव किया है, नहीं तो बेबी गर्ल कंसीव की है। ब्लीच का प्रयोग, किसी बर्तन में थोड़ी ब्लीच ले लें और इसमें अपना थोड़ा सा यूरिन मिला दें। इसके बाद अगर इसमें बुलबुले दिखाई देते हैं तो आपने baby boy कंसीव किया है। चीनी से कर सकते हैं टेस्ट। चीनी का प्रयोग करके भी आप पता लगा सकते हैं कि आपने baby boy कंसीव किया है या बेबी गर्ल। किसी बर्तन में चीनी लेकर इसमें थोड़ा सा यूरिन मिलाना है। अगर चीनी आपस में चिपक जाती है तो ये baby boy के लक्षण हैं और अगर चीनी घुल जाती है तो ये बेबी गर्ल के लक्षण हैं। साबुन से कर सकते हैं टेस्ट। साबुन में यूरिन मिलाने पर अगर बुलबुले बनते हैं तो आपने baby boy कंसीव किया है और अगर बुलबुले नहीं बनते हैं तो आपने बेबी गर्ल कंसीव की है।
डेटोल टेस्ट आप कर सकते हैं। डेटोल टेस्ट करने के लिए किसी कांच के बर्तन में बराबर मात्रा में यूरिन और डेटोल मिला लें। ध्यान रहे दोनों की मात्रा बराबर हो। अगर डेटोल और यूरिन घुल जाता है तो आपने बेबी गर्ल कंसीव किया है, लेकिन अगर यूरिन ऊपर परत बना लेता है और तैरने लगता है तो आपने बेबी बॉय कंसीव किया है। टूथपेस्ट टेस्ट, सफ़ेद टूथपेस्ट में यूरिन मिलाना है, सफ़ेद टूथपेस्ट ही लेना है, सुबह का यूरिन ही लेना है, पहला यूरिन। अगर इन दोनों को मिलाओगे और टूथपेस्ट का रंग सफ़ेद से नीला हो जाएगा तो आपने बेबी बॉय कंसीव किया है, और कलर चेंज नहीं होता है तो आपने बेबी गर्ल कंसीव की है। कुछ ध्यान रखने योग्य बातें, हर किसी की प्रेगनेंसी सिम्टम अलग होंगे, हर किसी का हॉर्मोन्स लेवल है वो अलग होता है, हॉर्मोन्स अलग-अलग चेंज होते हैं। तो अगर ये सिम्टम आप में मैच नहीं कर रहे हैं तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। ये ईश्वर की कृपा होती है। ये तो हम फ़न तौर पे कुछ टेस्ट घर पे कर लेते हैं अपने फ़न के लिए, क्योंकि क्यूरियोसिटी मन में होती है कहीं ना कहीं जानने की। कहीं ना कहीं मन में हमें भी ये पता है कि ये चीज़ें हंड्रेड परसेंट सही साबित किसी के साथ भी नहीं होती हैं, क्योंकि हर किसी के लक्षण अलग हैं, तो हर किसी की जो शरीर है वो अलग है, हर किसी की बॉडी अलग है, हार्मोनल चेंजेस अलग होते हैं। तो आपको नौ के नौ महीने खुश रहना है, इन चीज़ों को सिर्फ फ़न के तौर पे लेना है, अपने ऊपर हावी नहीं होने देना है। मैं ईश्वर से प्रार्थना करती हूँ कि आपकी प्रेगनेंसी का चाहे कोई भी महीना हो, कितना भी टाइम रहता हो, बड़ा अच्छे से स्मूथली वो निकल जाए। ये फेज़ आप काफ़ी एंजॉय करो और आपकी डिलीवरी भी बहुत अच्छे से हो जाए। वीडियो पसंद आई है तो please like, share, subscribe. Thank you, thank you so much.